बताने में कुछ नहीं जाता, बोलने में कुछ नहीं जाता, उसे आमंतरित करने में कुछ नहीं जाता, लिखने में कुछ नहीं जाता, वहाँ जाने में कुछ नहीं जाता गैस ऐसे sentences को आप daily life में use करते हो तो आज के इस वीडियो में गईज मैं आपको बताने वाली हूँ कि ऐसे sentences को आप English में कैसे बोलोगे तो समझते हैं दोस्तों सबसे पहले इसका structure सबसे पहले गईज आपको यूज करना है nothing goes to इसके बाद लगाना है word की first form and then object देखते हैं example से बताने में कुछ नहीं जाता तो गईज सबसे पहले आपको according to rule यूज करना है nothing goes to इसके बाद लगाना है word की first form word है बताना यानि tell तो आपका complete sentence हो गया guys nothing goes to tell इसके बताने में कुछ नहीं जाता अगले example देखते हैं बोलने में कुछ नहीं जाता तो सबसे पहले यूज करना है nothing goes to इसके बाद guys आपको लगाना है according to rule word की first form word है बोलना it means speak तो आपका complete sentence हो गया guys nothing goes to speak it means बोलने में कुछ नहीं जाता clear अगले example देखते हैं उसे आमंत्रित करने में कुछ नहीं जाता तो सबसे पहले यूज करना है nothing goes to plus verb की first form word है आमंत्रित करना it means invite किसे उसे यानी him तो आपका complete sentence हो गया guys nothing goes to invite him it means उसे आमंत्रित करने में कुछ नहीं जाता clear अगले example है लिखने में कुछ नहीं जाता तो सबसे पहले दोस्तों आपको यूज करना है nothing goes to plus verb की first form word है लिखना it means right तो आपका complete sentence हो गया guys nothing goes to right it means लिखने में कुछ नहीं जाता clear अगले example है वहाँ जाने में कुछ नहीं जाता तो सबसे पहले according to rule आपको यूज करना है nothing goes to plus verb की first form verb है जाना it means go कहाँ जाना वहाँ यानी there तो आपका complete sentence हो गया guys nothing goes to go there it means वहाँ जाने में कुछ नहीं जाता clear guys ऐसे sentences भी आप Delhi Life में यूज करते हो जैसे बस यही बाकी था सुनने को बस यही बाकी था कहने को बस यही बाकी था बोलने को बस यही बाकी था पढ़ने को बस यही बाकी था लिखने को गई तो समझ लेते हैं सबसे पहले इसका structure सबसे पहले दोस्तों आपको यूज करना है only that was what left to इसके बाद युश करना है verb की first form and then object तो समझते हैं guys example बस यही बाकी था सुनने को तो सबसे पहले दोस्तों according to rule आपको युश करना है only that was what left to इसके बाद युश करना है verb की first form verb है सुनना it means here तो आपका complete sentence हो गया guys only that was what left to here it means बस यही बाकी था सुनने को अगले example है बस यही बाकी था कहने को तो सबसे पहले guys according to structure आपको युश करना है only that was what left to इसके बाद युश करना है verb की first form verb है कहना it means say तो आपका complete sentence हो गया guys only that was what left to say it means बस यही बाकी था कहने को clear अगले example है बस यही बाकी था बोलने को तो सबसे पहले guys आपको युश करना है according to rule only that was what left to इसके बाद युश करना है verb की first form verb है बोलना it means speak तो आपका complete sentence हो गया guys only that was what left to speak it means बस यही बाकी था बोलने को clear अगले example है बस यही बाकी था पढ़ने को तो सबसे पहले according to rule आपको युश करना है only that was what left to इसके बाद युश करना है verb की first form verb है पढ़ना it means yesterday तो आपका complete sentence हो गया guys only that was what left to yesterday it means बस यही बाकी था पढ़ने को अगले example है बस यही बाकी था लिखने को तो सबसे पहले guys according to rule आपको युश करना है only that was what left to plus verb की first form verb है लिखना it means right तो आपका complete sentence हो गया guys only that was what left to right तो बस guys आज के लिए इतना ही मिलती हूँ next वीडियो में I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो आप only that was what left to and nothing goes to से एक एक sentence comment section में बना कर जरूर लिखे Thank you